नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका मेरे जनरल फूट विक विनोज में हैं दोस्तो आज मैं आपके लिए एक चिकन का इस्पेसल एक बड़ी असा आइटम लेके आया हूँ और आप जब इसे खाएंगे तो उंगली चाटते ही रहे जाएंगे तो दोस्तो आज मैं इस्पेसल आपके लिए बनाने वाला हूँआ आज बड़ी असा चिकन का आइटम तो दोस्तो बगर देर के वे हम बनाते हैं इस चिकन को और आप वीडियो में प्लीज बने हैं लाज तक तो पटा-पट हम शुरू करते हैं यह मैंने हाफ चिकन ले लिया है एक लाक पीस और प्रश्ट पीस तंदूर में रोश्ट कर लिया है इसे हाफ दन कराओ है और एक बाउल में प्ले लेंगे उसमें दो अंडे तोड़ लेंगे और चिकन को छोटे टुकुड में काट के रख लिया है यह देखे कितने बड़ी लग रहे हैं और बाउल में जो अंडा फेटर का है इसमें ह 시청ें हलका सा नमग और ब्लैक पेपर डालेंगे एक पैन लेंगे उसमें हलका सा बटर डाल के उसको गरम करेंगे और जो फेंटा हुआ अंडा है उसका हम प्लेन ओमलेट बना लेंगे ओमलेट को दोनों साइट से सेक लेते हैं दोनों साइट से पका लेंगे हम इस तरह से हमारा ओमलेट का रोल इसको बना लेंगे हम आदे रोल का हम बड़े बड़े पीस काटके साइट में रग लेते हैं इस तरह से काट लिए हम मोटे मोटे पीस और जो आदा रोल है इसको बारिक चौक करके ले लेंगे तो दोनु टाइप की हमाने अंडे हमने काटके रग लेंगे एक दूसरा पैन लेंगे उसमें तेल गरम करेंगे तेल गरम हो गया इसमें तेज परता दाल चीनी और छोटी इलाजी डाल लेते हैं और इसको हलका साइट काएंगे यदि के हलका इसको बून लेंगे और बारी कटावा लेसुन इसमें डालते हैं इसको भी हलका गुन लेंगे लेसुन गुनने के बाद इसमें हम बारी कटावा प्याज एट करते हैं इसको भी ब्राउन होने तक गुन लेंगे अब इसमें अद्रग लेस्ट का पेश्ट डालके इसको भी थोड़े देर गुन लेंगे सारी चीज़ें ब्राउन हो चुकिये हैं अब इसमें हम मसाला डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर कस्मेरी रेट फिली पाउडर हल्ली पाउडर धन्या पाउडर और सिकन मसाला ये मस्द और नमक नमक शारे चीज़ें डालके 2 चमसद पानी डालके मसालों को हम हलकी हाज में थोड़ा पका लेंगे इससे बड़े आसे टेस्ट आएगा दो कप हमने white gravy ले लिया है यानि कि onion tomato gravy, onion cuddle gravy और दो कप tomato gravy ले लिया है दोनों को थोड़े दे भून लेंगे पका लेंगे और जो कटा अवा चिकन है इसमें add कर लेंगे इसको भी हम 4-5 मिंट्य माज़र पकाएंगे अब इसमें हम इलाइची पाउडर, coconut पाउडर और black pepper, कसुरी मेती इस दाल के पका लेते हैं और जो बारी कटावा अंड़ा वो भी हम एड़ कर लेंगे और हलका सा चीज ग्रेट कर लिया हमने इसमें और धनिया, बारी कटावा, अद्रक ये सारी चीज़ें डाल लेते हैं और थोड़ा सा बटर डाल के इसको और टेस्टी बिनाइके थोड़ी देर दो मिनिट इसको पकनी देंगे अब इसमें बढ़िया करके सोड़ा सा क्रीम डालेंगे और एक मिनिट से फास्ट फ्लेम में पकालेंगे बनके तैयार हो गया हमारा चिकन तो इस चिकन खाते-खाते दोस्तों आपको चिकन से प्यार हो जाएगा देखे दोस्तों कितना बढ़िया और सुन्दा लग रहा है और इसको जो मोटे-मोटे टुकड में अंडा हमने ओमलेट काटके रखा है उससे कारनेसिंग कर लेंगे क्रीम धन्या और जूलियन अद्रक से इसको सजा लेंगे उपर से काजु के टुकड़े बारिक डाल लेते हैं एकदम बढ़िया और सुन्दार हमारी डिस्टी